हेलो स्टुदेंट्स वेल्कम तुद आपर चैनल सौपर लॉंग टाइम अगें वेर गूंग तो स्टार्ट पॉर्शन जहां पर कि हम उसे छोड़े थे तो आज हम क्लास 12 फिजिक्स में हम पढ़ रहे थे मैगनेटीजम के ऊपर ओके हमारा चैप्टर चल रहा था मैगनेटी effect of current, magnetic effect of electric current, okay तो magnetic effect of electric current में हमने ये discuss किया कि अगर current flow होता है किसी भी conductor से, किसी भी wire से, तो उसके around एक magnetic field produce होता है, हमने एक experiment पढ़ा उसके उपर and the experiment is or state experiment, okay, that is the first experiment by which it was proved that current can produce magnetic field around it, okay, after that हमने उस magnetic field के magnitude के उपर बात किया और एक और law को हमने पढ़ा, that is the bio-savet law, okay, bio-savet law से हमने देखा एक formula महा पर हमने पाया कि हम उस किसी भी conductor के लिए, अगर current flow हो रहा है तो उसके पास किसी point पे magnetic field के intensity को कैसे determine करेंगे, for that we have discussed a formula, उसके बाद हमने उनके कुछ applications देखे, bio-savet law के, ठीक है, तो आज का जो discussion होगा, छोटा से वीडियो है, छोटा सा ही topic हम डिसकस करेंगे इस वीडियो में, हम डिसकस magnetic field produce हो रहा है due to current carrying conductor, due to current carry conductor, ओके हम इसी के उपर बात कर रहे हैं इस चैप्टर में, magnetic field के उपर special studies हम अगले चैप्टर में फिर से करने वाले हैं, जहाँ पर कि हम magnets को ले के भी magnetic field के बारे में study करेंगे, पर यहाँ पर हम magnetic field को study कर रहे हैं, due to current hiring conductor, ओके, तो current caring conductor के around जो projecting फ्र और हम बात किए बायो सेवर्ट सलो में यहां पर हम आज के इस वीडियो में बात करेंगे डायरेक्शन के ऊपर उस मेगनेटिक फिल्ड के डायरेक्शन के ऊपर ठीक है यह पहला टॉपिक होगा राइट हैंड थम रूल एक रूल है इसको में समझना है जानना है आगी चलके करना है बहुत बार आई थिंग इट वस डिस्कॉस्ट अर्लियर इन एन वीडियो बट यहां पर स्पेसियली इसी के उपर यह मतलब वीडियो बनाया गया है यह फिर से इसको में रिपीट कर रहे हैं ठीक है तो राइट थम रूल इट वस एक्चुली गिवन बाय मैक्स्व काल इन्हों ने यह रूल दिया इन्हों ने कहा जिदना रूल इस द robust ृर्फ टेकivenessाम अंचान में थीक है इस केरेंट स्ट्रेड पार राइट थीक है तो अगर हम इसे इस referringktion प्राइटे पर रूल को इस तरह से, ओके, after that, and the thumb points the direction of current, से the thumb, यह thumb जो है, यह current की direction को बताता है, इस तरफ current है, यह thumb current की direction को बता रहा है, then the fingers curl around the conductor, इस conductor के around बाकी के fingers, जो ऐसे curling हुए है, curl हुए है, wrap around the conductor, ठीक है, यह बताएगा, जो produce हुआ है magnetic field, due to this current carrying conductor, उसके direction को, ठीक है, अगर ऐसा current गया, तो यह है magnetic field का direction, ऐसा current गया, यह है magnetic field का direction, ऐसा current गया, यह है magnetic field का direction, clear है, ठीक है, तो यह rule, current carrying straight conductor के वज़े से, जो field produce हो रहा है उसके around, उसके direction को बताता है, ien. Magnetic field lines बनते हैं थीक है जैसे electric field में हम पढ़े है electric field lines, वैसे भी magnetic field lines बनते है magnetic field line के ऊपर ला दीविल में तया पनेट के बार में पढ़ेंगे अब यहां पे फिर्द बन रहा है, तो ऄल के में目तेट की ओ हैं już ठीक है ना, this is right hand thumb rule given by Maxwell, apply होता है हर जगा पे, ये किसी state conductor के लिए है, अगर state conductor नहीं भी होगा, तो भी इसको हम apply कर सकते हैं, कैसे, suppose कोई circular loop है, this is a circular closed loop, circular है, इस पे current flow हो रहा है, ठीक है, इस direction पे, suppose, यहां से हमने देखा इसको, इस direction पे current flow हो रहा है, तो अगर हम इसके लिए भी magnetic field देखाना चाहें, direction को, see this, क्या करेंगे, suppose, ये एक टो point हम consider करते हैं, यहां पे, तो इसी point पे current का direction क्या है, उपर की तरफ, ऐसा हम यहां पे imagine कर सकते हैं, उपर की तरफ, ठीक है, तो ये current का direction, तो ये magnetic field का direction, तो ऐसे type का magnetic field बनेगा, ऐसे, ये current तो ये magnetic field, यहां पे देखो, current नीचे जा रहा है, अगर यहां पे एक टो point हम लेते हैं, current is downward, ठीक है, so this is the field, इस तरह से ये field बनेगा, इस तरह से, imagine कर पा रहे हो, ऐसा circle है, suppose, ऐसे current गया, तो इस point पे हमने देखा, ये उपर की तरफ current, तो ये होगा field, यहां पे देखने है नीचे की तरफ ये है, इसी होगा field, ठीक है ना, तो ये जैसे circle है, circle काई face, ओके, तो इस तरह देख रहे हैं, तो बीच में ये अंदर की तरफ, यहां से देखें, तो बीच में ये अंदर की तरफ, तो ऐसे, एक ही तरफ ये magnetic field बन के आ रहा है, ठीक है, यहां पे वही direction है, ये देखो, ये current, ये field, तो इसके लिए भी देखो, ये बाहर ही निकल के आ रहा है, ये current का direction होगा, ऐसे होगा field, इसके लिए भी बाहर निकल के आ रहा है, ठीक है, इस face से ऐसे बाहर निकल के आ रहा है current, इस direction के according, तो इस loop के लिए भी ये rule हम apply कर सकते हैं, ठीक है, right hand थम रूल गिवेन भाए मैक्सवेल अब हम एक और रूल के बारे में जानते हैं यह नोट कर लिए परी गूट एक और रूल के बारे में जानते हैं जो की यूसफुल होगा आगे चलके यूँकि हमें आगे इसी टोपिक के उपर magnetic effect of current के उपर कुछ और important facts भी जानने हैं जैसे कि हम study करेंगे different loop solenoid के बारे में पढ़ना है कुछ classes के बाद वहां पर use होने बाला एक और रूल हम जानते हैं ठीक है and that rule is known as clock face rule इसका क्या काम होगा देखेंगे clock face rule ठीक है अच्छा इस रूल पर आएंगे समझेंगे ठीक से statement जानेंगे पहले एक बात यह मैगनेट है सपोच हमार पढ़े नहीं है अभी तक मैगनेट के बारे में in next chapter में आए का बट्ट इन यूर क्लाश 10th physics you have studied about it एक बार मैगनेट है not only in class 10th इन यूर प्रिविएस earlier classes also we have studied about it बार मैगनेट क्या कोई भी मैगनेट उसके दो थो पोल होते हैं एक north पोल एक south ठीक है तो इसके around magnetic field बनता है ये 10th पे पढ़े हो ठीक है तो बनता कैसे है इसका जो direction होगा वो होगा north to south outside the magnet ठीक है जो direction होता है magnetic field का north to south north to south outside the magnet ये होता है direction और south to north pole inside the magnet इस direction of magnetic field around a bar magnet ठीक है इस concept को ले के हम इसके बारे में समझेंगे clock face rule तो इस statement क्या कहता है पहले जान लेते हैं लुकेंग एट एनी फेस अफ एक करेंट केरींग करेंट केरींग सर्कुलर लूप है करेंट केरींग सर्कुलर लू इसके बारे में बात कर रहे हैं एक करेंट केरींग सर्कुलर लूप है suppose this is the current केरीं सर्कुलर लूप ठीक है ऐसे current flow हो रहा है looking at any face, हम इस face को देख रहे हैं, किसी face को देखो, हम इस face को देखते हैं, चलो, ठीक है, यह है current का direction, कैसे है, clockwise है, this is the clockwise, clockwise direction में, current flow हो रहा है, ठीक है, circular loop के इस face को हम देखते हैं, clockwise देखा, ठीक है, current के रिंग circular loop, if current is clockwise, then this face behaves as south pole, this face behaves as south pole, ठीक से समझेंगे, see this, इस face को हम देखा, इस तरफ से देख रहे हैं, क्या है current का direction, clockwise, तो अगर current का direction clockwise है, तो यह rule कहता है, कि यह जो face है, यह behave करेगा, south pole की तरह, ऐसा क्यूं करेगा, इसके साथ, इसको relate करते हुए समझते हैं, say this, अगर यह current, इस तरफ flow किया, इस point पे use करो, पहले जो law पढ़े है, जो rule पढ़े है, right hand thumb rule, ऐसा होगा, यह होगा current का direction, मतलब magnetic field ऐसे enter कर रहा है, इस face में अगर हम देखें, magnetic field यहां से enter किया, enter किया तो मैं cross दे रहा हूँ, ठीक है और इस तरफ देखे तो यह ऐसे निaying conscious क्या रहा है और डॉट दे रहा हूं एसे बाहर निकल क्या रहा है ठीक है ऐसे यह एंटर किया और आसे करल कर देंगे यह बाहर निकल क्या है अब इस पे देखो इस पॉइंट पे, current इस तरफ होगा, वह रूल एपलाई करो, तो इस face में again देखो, यह enter किया, क्या, magnetic field, और इस तरफ देखते हैं, तो यह बाहर निकल के आया, जो enter कर रहा है, उसके लिए cross, जो बाहर निकल के आरह है, उसके लिए dot उसके लिए, ठीक है, अच्छा, तो यहा ऐसे enter कर रहा है clear है तो अब इसके साथ compare करो North और South Pole के बीज में किस pole में field line enter कर रहा है किस pole पे enter कर रहा है North से निकल रहा है South पे enter कर रहा है see this South पे enter कर रहा है ठीक है तो इस face के देखे में क्या लगा कि इस face में field enter कर रहा है ठीक है इसी लिए हम क्या बोलेंगे कि अगर ऐसा current flow हो रहा है clockwise तो यह जो face होगा यह behave करेगा किस तरह से एक South Pole की तरह ओके यह बस बनाने याद रखने के लिए ऐसा हम बनाते हैं इसको diagram में South Pole की तरह यह face act करेगा अब देखो मैगनेट के एराउंड मैगनेटिक फिल्ड बनता है यहाँ पर कोई मैगनेट नहीं है यहाँ पर मैगनेटिक फिल्ड बनाने का कॉज इलेक्ट्रिक करेंट ठीक है तो करेंट अगर फिल्ड बना रहा है तो हम बस एक एनालोगस देखते हैं अनालोजी देखते हैं कि मैगनेट के साथ यह current करीं गंडॉक्टर कैसे हम समझ पाएंगे रिलेट कैसे कर पाएंगे ठीक है इसलिए हम क्या कहेंगे क्योंकि यहां से इस फेस से फिल्ड एंटर कर रहा है इसलिए हम इसको बोलेंगे साउथ पोल की तरह ही ब्याइब किया कब अगर current उच फेस से हमें कैसे दिखे क्लॉक्वाइज वैसे ही इस फर्ये एंडिकति हमें कि इस यह 30 को ऊश्य क्रॉक्वाइज पोली कोर डशली फेस दिखे लिखेंड आपी की अननुर नमूर्थ ओल वहास बान जाए है तो यह वेस बन जाएगा नॉर्थ पॉल एसक्यों कि reyह यह लूप है यह current का direction anti-clockwise अगर यह anti-clockwise है तो वैसे यह apply करो इस तरब current है यह curling magnetic field का direction तो इस face में देखो field ऐसे निकल के आएगा बाहर की तरफ, enter नहीं करेगा यहाँ पर यह current गया तो यह field ऐसे बाहर की तरफ निकल गयाएगा, उसी rule से right hand thumb rule से, तो face में अगर हम देखते हैं, anti-clockwise direction में तो, क्या हो रहा है magnetic field ऐसे बाहर निकल के आ रहा है अब फिर से यहाँ पर आते हैं किस pole से field बाहर निकल के जाता है, outside the magnet north pole से बाहर निकल के जाता है, इसी लिए, यह जो face होगा यह behave करेगा north pole की तरह ठीक है, यह face इस समाझने के लिए इसके साथ analogy हम याद रखना है हमें clockwise है, तो वो face south pole की तरह anti-clockwise है current, तो वो face दिखेगा north pole की तरह ठीक है, अब ऐसा जिससे मेरे सामने कुछ students बैठे हैं यहाँ पर एक loop है मेरे लिए इस face से मैं देख रहा हूँ तो यह मेरे लिए समझे clockwise है तो मैं कहूंगा इस तरफ क्या है south pole, पर उस तरफ से तुम देख रहे हो तुम्हार देख क्या है anti-clockwise then for you, it is that face वो वाला face जहां से तुम देख रहे हो वो का north pole, वह यह बात है okay, clock, face, rule तो यह दो ठो रूल होते हैं इसको हमें आगी चल गए और बहुत से application इसके देखने हैं तो यह दोनों रूल को हमें याद रखना है फिल्ड के direction के according यह तूल दिया गया है okay, so next video में हम कुछ और topics के बारे में डिस्कस करेंगे magnetic effect of current chapter अभी continue रहेगा okay, thank you